हेलो एवरीवन, कैसे हम सभी दोस्तों। आज हम Reactjs में कैनवास एनिमेशन बनाएँगे। पार्टिकल्स एनिमेशन इसको बोलते हैं। एक एनिमेशन बनानी सीख लो, आप इसको बहुत ही अलग तरीके से कन्वर्ट कर सकते हैं। बहुत सारी एनिमेशन इसमें बनती हैं। तो आज आज हम ये सिंपल सी एनिमेशन यहाँ से स्टार्ट करेंगे, फिर हम इसमें और भी एनिमेशन क्रिएट करेंगे। तो एक यहाँ पे बनानी सीख लो, इसको थोड़ा सा कर देते हैं बड़ा। इंपोर्ट कर लो रिएक्ट को फ्रॉम रिएक्ट। पार्टिकल्स एनिमेशन इसको बोलते हैं। आज इसको थोड़े एडवांस कोडिंग के साथ हम सीखेंगे। तो ऐसे ही मिक्स प्रोजेक्ट में आपको बीच बीच में बनाना सिखाती रहूँगी, तो कोई सीरीज नहीं है कि हम बेसिक्स से ही स्टार्ट करेंगे। तो आज मैं आपको क्लास के साथ काम करना सिखाऊँगी, रिएक्ट में क्लासेस कैसे यूज की जाती हैं। तो मैंने एक सी एस एस फाइल बना रखी है, इसको इंपोर्ट कर लेते हैं। App dot C S S. C S S में सिर्फ इसको कैनवास है, उसको मैंने कलर ऐड किया है, बैकग्राउंड कलर। कैनवास लिख के आपने बैकग्राउंड कलर ब्लैक लिख देना है। हाइट विड्थ आपने इसकी इतनी रख देनी है, हंड्रेड पी एच, मतलब पूरी स्क्रीन हंड्रेड परसेंट रहेगी। तो ये वाला जो हमने कोड लगाया है कैनवास के बीच, इसको हम पहले रिटर्न में जाके एक फंक्शन बना लेते हैं, कॉन्स्ट पार्टिकल नाम इसको दे देते हैं। ये हो गया हमारा फंक्शन। एक्सपोर्ट भी कर लो, डिफॉल्ट पार्टिकल। यहाँ पे आके तो कैनवास हमें जैसे पिछली वीडियो में हमने कैनवास लगाया था, बस रिटर्न लगा के कैनवास लगा दो। इसको हाइट विड्थ मेंशन नहीं करेंगे, जस्ट इसमें वेरिएबल लिखना है रेफरेंस नाम का, वेरिएबल का नाम लिख लो, सेम ही लगा देते हैं कैनवास रेफ। ये एक वेरिएबल हम क्रिएट कर लेंगे और यहाँ पे कैनवास लिख दो। तो ये वाला जो हम कैनवास यूज करेंगे ना, इसको सीएसएस में जाके कलर वगैरह मेंशन कर दो तो आपको पूरी स्क्रीन पे कलर दिखेगा। इसको रिफ्रेश कर लेते हैं पहले, जो एरर है वो देख लेते हैं क्या बोल रहे हैं जी। App dot C S S, इधर चलते हैं। मेरे पास जो इंपोर्ट किया है यहाँ पर आएगा स्लैश, तभी वो इंपोर्ट नहीं किया इसने सी एस एस फाइल को। चलिए अब यहाँ पे हमें कैनवास शो कराना है। सबसे पहले जैसे हमने पिछली वीडियो में अगर आपने उसको ध्यान से देखा होगा, सीख लिया होगा, तो कैनवास क्रिएट करना आ जाएगा आपको। यहाँ पे लगा लो const canvas ref is equal to use ref, ref आएगा।
तो यहाँ पे देखो इंपोर्ट हो गया यूज़ रेफ नल, इसकी वैल्यू ब्लैंक रहेगी। लेट पार्टिकल्स वेरिएबल बना लो। एरे के बीच हम पार्टिकल्स बनाएँगे क्योंकि पता नहीं कितने बनने, एक हज़ार, दो हज़ार जितने मर्ज़ी बना सकते हैं, एरे के बीच बनाएँगे। यूज़ इफेक्टर लगा दो, ये भी इंपोर्ट हो जाएगा अपने आप। Const canvas is equal to canvas dot current, same पिछले वाला ही कोड पिछली वीडियो में जैसे लगाया था। C T X dot is equal to canvas dot, जहाँ पे हमें इसकी जो लेंथ है, जहाँ हाइट विड्थ है वो हम मेंशन नहीं कर रहे, इसको हम टू डी में बोल देते हैं, गेट कॉन्टेक्स्ट टू डी, बस इतना ही लिखेंगे। लेट एक वेरिएबल बना लो, इसका नाम एनिमेशन फ्रेम रख देते हैं, कुछ भी नाम दे दो एक वेरिएबल को, इसको हम बाद में यूज करेंगे। कैनवास का साइज इनिशियलाइज करना है, कैनवास डॉट विड्थ कितनी रहेगी, जो मेरी विंडो है window dot inner width, canvas dot height जो विंडो डॉट इनर हाइट रहेगी, सेम उतनी ही हाइट विड्थ हो जाएगी जितना हमारी स्क्रीन रहेगी। एक बार रिफ्रेश कर देते हैं। कैनवास रेफ जो था वो हमने अभी डिफाइन कर दिया, तो ये मेरे पास कैनवास आ गया, ठीक है। पूरी स्क्रीन पे चाहिए तो यहाँ पर जो आपने सी एस एस लगाई है ना, ये वाला आप याद से लगा देना कोड, तो इसका बैकग्राउंड कलर आ जाएगा, क्योंकि हमने पार्टिकल्स व्हाइट कलर के बनाने हैं तो वो नजर नहीं आएँगे अगर आप ब्लैक कलर नहीं लगाते हैं। तो वो जो एरर है वो जस्ट इनकी है, अभी हमने इनको डिफाइन किया है, एक्सप्लेन नहीं किया। चलिए यहाँ पे हो गया। सबसे पहले एक क्लास बनाओ। क्लास के साथ पार्टिकल्स एनिमेशन बनानी बहुत ही आसान होती है। क्लास का नाम लिख लो। क्लास का नाम हम कैपिटल, इसका फर्स्ट लेटर कैपिटल रखते हैं, पार्टिकल्स नाम दे देते हैं इसको। ये क्लास डिफाइन होगी, ठीक है। इसके बीच हम एक कंस्ट्रक्टर बनाते हैं, ऐसे कंस्ट्रक्टर बनाना है। ये इसका सिंटैक्स है। बेसिकली क्लास का सिंटैक्स यही है। सबसे पहले क्लास कीवर्ड आएगा, क्लास का नाम, फिर इसके बीच हम कंस्ट्रक्टर एक बनाते हैं। अब इसके बीच कोडिंग आएगी, this dot x is equal to formulas हम यहाँ पे लगाएँगे तब एनिमेशन बनेगी। Math dot random multiply canvas dot width. अब जे एक्स एंड वाई हम दो वेरिएबल यूज करेंगे क्योंकि हमारी पूरी स्क्रीन इस दो एक्सिस से बनी होती है, एक होता है एक्स एक्सिस, एक होता है वाई एक्सिस। एक्स एक्सिस काम करता है लेफ्ट राइट या फिर right left, Y axis top to bottom या फिर बॉटम टू टॉप। तो सिर्फ दो ही एक्सिस हमारे पास होते हैं। एक्स यूज किया जाता है विड्थ के लिए, विड्थ होती है लेफ्ट टू राइट या फिर राइट टू लेफ्ट। जो वाई होता है वो हाइट के लिए यूज किया जाता है, टॉप टू बॉटम या फिर बॉटम टू टॉप। यहाँ पे वाई लिख दो, यहाँ पे लिख दो हाइट, तो ये हाइट विड्थ हमारी मेंशन हो जाएगी। This dot, एक और वेरिएबल बना लो बी एक्स नाम का, मैथ डॉट रैंडम। ये रैंडम हम फॉर्मूला इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि हमने रैंडमली सारे बनाने हैं जितने भी मेरे पास, इसको यहाँ पे करो, जितने भी पार्टिकल्स बनने हैं हमने रैंडमली क्रिएट करने हैं, तो इसलिए हम रैंडम का फॉर्मूला लगा रहे हैं। मल्टीप्लाई कर दो टू के साथ माइनस वन। ये वाली वैल्यूज बहुत ज़्यादा मायने नहीं रखती, ये वाली तो ये आप स्किप भी कर सकते हैं माइनस वन। तो यहाँ पर ये वाली जो टू लिखा हुआ है ना, ये स्पीड मेंशन करेगी, पार्टिकल्स कितनी तेज मूव हो रहे हैं। ऐसे तेज तेज फास्टली आप मूव करना चाहते हैं तो यहाँ पे इसकी वैल्यू चेंज कर दो, सेवन कर दो, एट कर दो, बहुत ही ज्यादा स्पीड उनकी इंक्रीज हो जाएगी। तो इसको हम बाद में करके देखेंगे चेंज। This मैं लगा रही हूँ क्योंकि यहाँ से लेके यहाँ तक और इस कंस्ट्रक्टर के इस ब्रैकेट से लेके इस ब्रैकेट के बीच एक्स और वाई जिसके साथ भी मैंने दिस लगाया है उसका कोड, जो भी मैं कोड लिखूंगी इसका काम यहाँ तक यही रहेगा। पूरे पूरे प्रोजेक्ट में एक्स मैं जितनी बार मर्जी यूज कर सकती हूँ, लेकिन अगर मैं यहाँ पे दिस लगा दूंगी ना, यहाँ पर मेरे पास एक्स की वैल्यू कुछ और रहेगी, दूसरे क्लास में जाके एक्स की वैल्यू कुछ और रहेगी। सेम ऐसे ही कॉपी पेस्ट कर लो, वी वाई लिख दो। अब ये वाई को आप ये वाली वैल्यू है दोनों को सेम ही रहने दो, क्योंकि ऐसा ना हो एक्स वाले पार्टिकल्स तेज मूव होते रहे, वाई वाले स्लो हो जाएं। तो मैं चाहती हूँ दोनों की जो स्पीड है सेम सेम रहे, इसके लिए वैल्यू सेम रखो। This dot radius is equal to math dot random. Randomly हमने रेडियस पिक करना है, मल्टीप्लाई टू के साथ कर दो। ये भी वैल्यू आप चेंज कर सकते हैं। रैंडमली रेडियस मतलब पार्टिकल्स का जो रेडियस रहेगा आपने सर्कल में बनाने कैसे बनाने हैं, तो वो रेडियस अपने आप यहाँ से फेच कर लेगा, तो वो रैंडमली होगा। और ये वाली जो वैल्यू है आप इसको चेंज कर सकते हैं, कोई फिक्स नहीं है, हमने यहाँ पे टू ही लिखना है, बस कोई वैल्यू लिखनी पड़ती है, कुछ भी लिख दो। इसके बीच हमें एक अपडेट फंक्शन लगाना होता है, नाम आप कुछ भी रख सकते हैं, जरूरी नहीं अपडेट रखना है। एक आपने फंक्शन बना लेना है ऐसे, this dot x. अब यहाँ पे देखो एक्स को दिस लगाने का फायदा क्या रहेगा, plus is equal to this dot V X. मैंने एक्स यहाँ पे भी यूज किया है, यहाँ पे इधर भी एक्स यूज किया है, इधर भी एक्स यूज किया है। दिस का मतलब है इस यहाँ से पूरी कोडिंग में इस वाले कंस्ट्रक्टर से लेके इस, इस वाले ब्रैकेट तक यहाँ पर एक्स की वैल्यू कुछ और रहेगी, यहाँ पर अब मैं कुछ और मेंशन कर दूँगी। इसलिए हम दिस लगाते हैं ताकि इसको पता चल जाए यहाँ पर दिस की वैल्यू यहाँ से लेके इस ब्रैकेट से इधर तक यहाँ पे जो मैं मेंशन करूँगी इसका काम इतना ही रहेगा बस। दिस डॉट सेम वाई, इसके अंदर बस ये वाली वैल्यू लिख दो। जो भी बी एक्स और बी वाई में वैल्यू आएगी वो हम अपने एक्स वाले वेरिएबल में ट्रांसफर कर देंगे। बाउंस करना है एजेस को, if bounce करना मतलब मैं यहाँ पर पहले कोड लगा देती हूँ। X less than is equal to zero है, अगर एक्स की वैल्यू जीरो से छोटी है और, और ऑपरेटर लगेगा, और मतलब दोनों में से एक का कंडीशन ट्रू होनी चाहिए। दिस डॉट एक्स इसकी value greater than is equal to है कैनवास डॉट विड्थ, जो भी कैनवास की विड्थ रहेगी उसके अंदर क्या करेंगे, यहाँ पर मेरे पास करली ब्रैकेट आएगी, curly bracket start and this dot B X multiply is equal to minus one. अब ये छोटा सा कोड है लेकिन ये लगाना जरूरी होता है। अगर आपने स्टार्टिंग में देखा होगा ना जो पार्टिकल्स थे कैनवास के बीच ही थे, मान लीजिए ये वाला मेरा कैनवास है, ठीक है, इसके बीच जो पार्टिकल्स बने हैं जहाँ से ये इसके एजेस होंगे जिधर स्क्रीन खत्म होगी, अगर जहाँ पे कहीं भी ये टकरा गए तो वापस आ जाए, ऐसा ना हो सारे कैनवास के बीच में पार्टिकल्स गायब हो जाए, कैनवास से बाहर ही चले जाए, स्क्रीन से बाहर चले जाए, हमें कुछ नजर ही नहीं आना। अगर किसी भी एज के साथ टकरा जाए, इधर स्क्रीन के साथ टॉप बॉटम लेफ्ट राइट जिधर मर्जी टकरा जाए वो वापिस आ जाए टकरा के। वापिस आने के लिए हम इसको माइनस में वैल्यू कर देंगे, माइनस में आ जाएगी। उसके बाद ये वाला भी हो गया कोड। अभी जहाँ पे नजर तो कुछ भी नहीं आना हमें, क्योंकि जब तक हम इसको मूव करना नहीं स्टार्ट करते या ड्रॉ नहीं करते कुछ भी नजर नहीं आना। सेम ऐसे ही कॉपी कर लेते हैं, कॉपी जहाँ पे वाई लगाओ, वाई वाले पे भी ऐसे ही होना चाहिए। अब यहाँ पे वाई किसके लिए, हाइट के लिए, यहाँ पे कर दो वी वाई, करना माइनस वन ही है, बस यहाँ पे वाई मेंशन कर दो। चलिए जी हमारा कोड हो गया खत्म। अब यहाँ पे ड्रॉ वाला एक बना लो, कैनवास के बीच कुछ ड्रॉ करना है, C T X dot begin कर लो पाथ को, C T X dot arc circle बनाना है, सर्कल में ज्यादा सही लगते हैं पार्टिकल्स। अब यहाँ पे लगाऊँगी मैं दिस डॉट एक्स, किसको यूज करके हम सर्कल बनाएँगे, this dot Y, X and Y को यूज करेंगे। दिस डॉट साथ में दिस डॉट रेडियस जरूर साथ में यूज होना है क्योंकि हमने सर्कल में बनाने है, रेडियस यूज होगा।
सेम यहाँ पे भी ये पिछली बार जैसे हमने इधर बनाए थे arc circle, math dot pi का फॉर्मूला लगाएँगे तो ये फिक्स है। मैथ डॉट पाई को मल्टीप्लाई टू के साथ कर दो तो सर्कल बन जाना है। C T X dot fill कर दो स्टाइल, फिल स्टाइल होता है इसका बैकग्राउंड कलर आपको क्या चाहिए, तो ये मेंशन करना पड़ेगा। मैं यहाँ पे व्हाइट कलर लगा रही हूँ, व्हाइट आप ऐसे लगा सकते हैं। ये हमारे पास व्हाइट कलर है, शे हमारे पास एफ आनी है, तो ये हो गई, व्हाइट कलर लग गया। तो जो भी पार्टिकल बनना है उसका बैकग्राउंड कलर हो जाएगा। C T X dot fill, fill होता है कि इसने जो भी कलर वगैरह हमने दिया है, फिल एक इसका फंक्शन है कलरिंग करने का कैनवास का, तो सेम ऐसे ही लिखना है, यहाँ पे फिल स्टाइल ऐसे ही लिखना है, फिल ऐसे ही लिखना है, बिगिन पाथ भी ऐसे ही लिखना है। कलर आप अपनी तरफ से कोई भी ऐड कर सकते हैं। इसको रिफ्रेश कर लो, साथ साथ में एरर देखते जाते हैं क्या क्या एरर है। यहाँ पे एरर है, इसको भी चेक कर लेते हैं। ये है मेरे पास एरर, इधर हमने गलत इसको लिख दिया है, कैनवास नहीं आएगा, कैनवास रेफ आना है। ये वाला वेरिएबल है ना, ये वाला इधर वेरिएबल आना है, तभी वो एरर बता रहा है कब से। अब देख लेते हैं, चलिए एरर तो कोई नहीं है। अब जहाँ पे हमें पार्टिकल्स नजर आ जानी है, तो कैनवा हमारा हो गया रेडी। यहाँ पे ही आ जाओ, ये वाला ड्रॉ वाला हमने बनाया है ना, ये वाला इधर फंक्शन एक खत्म हो गया। इसके बाद हम इसको लगाओ, पार्टिकल्स बनाने हैं, इसको बोलो कितने बनाने हैं। Let I is equal to for loop लगाएँगे क्योंकि मैंने बहुत सारे पार्टिकल्स बनाने हैं। कहाँ तक चलनी चाहिए लूप, यहाँ पे बस मेंशन कर दो। मैं हंड्रेड बोलूँगी, आप एक हजार दो हजार जितने मर्जी बना लो, लिमिट नहीं है कोई इसकी। पहले हम एक हजार बना, सौ बना के देख लेते हैं। तो यहाँ पे लिखो जो पार्टिकल्स वाला वेरिएबल हमने क्रिएट किया था, डॉट पुश, एक पुश होता है एक पॉप होता है, पुश करना होता है इंसर्ट करना। तो मेरे सारे पार्टिकल्स पुश कर दो, मतलब इंसर्ट कर दो न्यू पार्टिकल्स। तो जो हमने क्लास लगाई थी, ये होता है क्लास, क्लास को यूज करने का तरीका। तो मेरे पास जो क्लास का नाम एक बार चेक कर लेते हैं, पार्टिकल्स है। तो यहाँ पे देखो ये वाली जो क्लास मैंने लगाई थी ना, उसको मैं यहाँ पे कॉल कर रही हूँ। किसी भी क्लास को हम ऐसे एक्सेस करते हैं। तो मैं यहाँ पे क्या बोल रही हूँ कि मेरे पास जो पार्टिकल्स है, पार्टिकल्स वाला मैंने वेरिएबल क्रिएट किया हुआ है, ये रहा पार्टिकल्स, एरे के साथ हम क्रिएट कर रहे हैं। तो सौ पार्टिकल्स बने उसके अंदर चले जाने, उस उन पार्टिकल्स हम पुश कर रहे हैं क्लास के अंदर। अब ये पार्टिकल्स वाली क्लास क्या है, इसके अंदर जो भी कोड है पूरा यहाँ से वर्किंग में आ जाएगा। कैनवास भी यहाँ से ही क्रिएट होना है, छोटे छोटे पार्टिकल्स यहाँ से क्रिएट होने हैं, मूव भी वो यहाँ से ही होने हैं, मतलब पूरा कोड इसी में होगा। इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। अब हमें एनिमेशन लगानी पड़ेगी, नहीं तो ये हमें नजर नहीं आनी। तो यहाँ पर ही हम एनिमेशन ऐड कर देते हैं। कॉन्स्ट एनिमेट, एक हो गया फ़ंक्शन यहाँ पे। एनिमेशन लगाने का बहुत ही आसान तरीका है। यहाँ पर मेरे पास होता है एक, मेरे पास जो आईडी है ना, एनिमेशन फ्रेम आईडी, ये मैंने ऊपर क्रिएट कर रखी है, पहले ही हमने कर ली थी क्रिएट, ये रही एक एनिमेशन आईडी। इसको यूज करके is equal to बना बनाया मेथड आता है रिक्वेस्ट एनिमेशन फ्रेम, बस इसको यहाँ पे लगा दो, यहाँ पे लिख दो एनिमेट, अपने आप ये एनिमेशन ऐड कर देगा, हमें कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। साथ में हमें कैनवास क्लियर करना पड़ेगा, C T X dot clear कर दो रेक्ट, सेम जैसे पिछली बार हमने क्लियर किया था, कैनवास डॉट विड्थ इसको जीरो कर दो, कॉमा कैनवास डॉट हाइट इसको भी जीरो कर दो, पूरा कैनवास क्लियर हो जाएगा। उसके बाद फिर से पार्टिकल्स बनाने हैं, फिर से क्लियर हो जाएगा, फिर से पार्टिकल बनाने हैं। साथ साथ में रिफ्रेश करके देखते रहो, अभी भी यहाँ पे कुछ भी नहीं है, लेकिन एरर नहीं है, तो ये सही है। अब यहाँ पे जो एनिमेट वाला है इसको कॉल कर दो, ये वाला इसको हमने कॉल करना है इसके ऊपर, इधर कर देते हैं ऐसे, फंक्शन कॉलिंग बोलते हैं इसको। यहाँ पे बोल रहे हैं एनिमेट not defined, तो यहाँ पे हमने गलत जगह इसको कर दिया कॉल, एक बार देख लेते हैं, यहाँ से इसके बीच कर देते हैं। अब देख लेते हैं एरर, अब सही है। तो यहाँ पे आप देख लेना ये वाला इधर जहाँ पर ये जिस ब्रैकेट के बीच, ब्रैकेट आप देख लिया करो, जिस ब्रैकेट के बीच इसको हमने डिफाइन किया है उसी के बीच हम इसको कॉल करेंगे। अब यहाँ पर एक और हम एनिमेशन ही लगाते हैं इसके साथ, रिटर्न कर दे। एनिमेशन तो हमने लगा दी है, लेकिन रिटर्न भी करे वो एनिमेशन। इधर हम लिख देते हैं cancel animation frame, animation frame ID, और जहाँ पर डिपेंडेंसी हम ऐसे ऐड करते हैं। तो ये काम हम जावा स्क्रिप्ट में नहीं करते, यहाँ पर हमें करना पड़ेगा। कैंसिल करनी है एनिमेशन तो ऐसे करते हैं। जावा स्क्रिप्ट में हम डायरेक्ट ये वाला कोड लगाते हैं, रिक्वेस्ट एनिमेशन, वो अपने आप एनिमेशन ऐड हो जाती है। इसमें आप इसको कैंसिल कर दो। चलिए अब यहाँ पर हम चलते हैं, इधर तो हो गया हमारा कंप्लीट। इधर ही आ जाओ, जो हमने अभी ये वाला बनाया है हाइट वाला एनिमेशन बनाई है ना, जो भी मेरे पास पार्टिकल्स हैं dot for each, same for loop की तरह ही है, फॉर ईच लगेगी। किसके ऊपर लगानी है, पार्टिकल। पार्टिकल एक नया बना लो वेरिएबल, नाम कुछ भी दे दो, जो मेरे पास ये वाला पार्टिकल वेरिएबल है, डॉट अपडेट वाला फ़ंक्शन कॉल कर दो, जो हमने बनाया था, पार्टिकल डॉट ड्रॉ वाला फ़ंक्शन कॉल कर दो। इसको फ़ंक्शन कॉलिंग बोलते हैं, हम डायरेक्ट एक वेरिएबल यूज़ करके भी कॉल कर सकते हैं। अब रिफ्रेश करके एरर देखेंगे, इंस्पेक्ट करके देख लेते हैं, नहीं, नहीं तो रहने दो। वो पार्टिकल्स ऊपर बन गए, ठीक है, वो रहे ऊपर पार्टिकल्स, लेकिन वो ऊपर ही घूम रहे हैं, तो उसको हमने नीचे लेके आना है। इधर चलते हैं ऊपर ही। ये वाला एक अपने आप इंपोर्ट हुआ है, इसको पहले हटा दो। अपने आप ये इंपोर्ट हो जाता है कभी कुछ कभी कुछ, इसको चेक कर लिया करो एक बार, रिफ्रेश कर लेते हैं। चलिए अब यहाँ पे देख लेते हैं जो ऊपर क्यों है। यहाँ पे देखो प्रॉब्लम क्या है, मेरे पास एक्स एक्सिस पे पूरे पार्टिकल्स हैं। एक्स एक्सिस होता है या तो लेफ्ट राइट या फिर राइट टू लेफ्ट, लेकिन टॉप टू बॉटम या फिर बॉटम टू टॉप मेरे पास नहीं आ रहे पार्टिकल्स। वाई वाली में इशू है, जो हमने वाई वाले में अपडेट किया है। यहाँ पे देखो इशू सामने से नजर आ रहा है। मैंने यहाँ पे प्लस नहीं लिखा, प्लस का मतलब होता है, पहले इसको मैं एक्सप्लेन कर ही देती हूँ, पहले इसको रिफ्रेश कर लेते हैं। प्लस क्यों लगाते हैं हम, यहाँ पे डायरेक्ट भी इज इक्वल टू लिख सकते हैं, तो ये पार्टिकल्स बन गए, ठीक है। अब यहाँ पे चलते हैं, मेरे पास प्लस है, ठीक है। मान लो मेरे पास एक्स की वैल्यू यहाँ पे टेन है, उसके बाद जहाँ से टेन है मेरे पास यहाँ से पार्टिकल स्टार्ट हुआ, यहाँ पर टेन वैल्यू थी। अब यहाँ से टेन से जो थोड़ा मूव हुआ यहाँ पे आ गया, मान लो यहाँ पे एक्स की वैल्यू ट्वेंटी आ गई, पेंसिल उठा लेते हैं, यहाँ पे एक पार्टिकल है टेन वैल्यू है, ये मूव होता होता यहाँ पे आ गया ट्वेंटी हो गई वैल्यू। एक्स की वैल्यू अब यहाँ पे ट्वेंटी है, यहाँ पे मेरे पास टेन थी। अब ये वाली जो टेन वैल्यू है और ट्वेंटी वैल्यू है, उसके बाद फिर से ये मूव होगा, यहाँ पे आ जाएगा कुछ वैल्यू आएगी। जहाँ पर सिर्फ और सिर्फ वैल्यू जहाँ जितनी रहेगी, मान लो थर्टी है, ये काउंट नहीं होनी चाहिए। मेरे पास जो पिछली वैल्यूज है वो काउंट होनी चाहिए। पहले दस थी, फिर बीस आ गई, फिर तीस आ गई, टोटल यहाँ पे वैल्यूज मेरे पास फिफ्टी बनती है, टोटल प्लस करके मेरे पास फिफ्टी सिक्सटी वैल्यू बनी, ठीक है। उसके बाद सिक्सटी वैल्यू टोटल बन गई मेरे पास। वो जो सिक्सटी वैल्यू है, अगर हम इस इधर प्लस इज इक्वल टू नहीं लगाते, मैं मान लो इज इक्वल टू लगा देती हूँ, तो सिर्फ एक यहाँ पर एक वैल्यू काउंट होगी, वो भी पहले वाली जो टेन थी, बाकी नहीं काउंट होनी। तो मेरा पार्टिकल्स एक जगह पे खड़ा रहेगा जहाँ पे टेन वैल्यू थी। अगर मैं प्लस इज इक्वल टू कर देती हूँ तो वो पहले टेन पे था, फिर ट्वेंटी पे, फिर थर्टी पे, उसके ऐसे पहले वो टेन भी इसके ने काउंट कर ली, ट्वेंटी भी काउंट कर ली, थर्टी भी काउंट कर ली, फिर जिधर मूव होगा वो वैल्यू भी काउंट कर लेगा। इस चीज को हम प्लस इज इक्वल टू के साथ काउंट करते हैं। ये बेसिकली जो पिछली वैल्यू है उसको होल्ड करके रखता है, उसके बाद नई वैल्यू ऐड करता जाता है। तो हो सकता है इंटरव्यू में भी ये पूछा जाए कि प्लस इज इक्वल टू या माइनस इज इक्वल टू और अकेला इज इक्वल टू हम क्यों यूज करते हैं। तो ये पिछली वैल्यू उसको भी होल्ड करके रखता है जो प्रीवियस वैल्यू थी, साथ में नई वैल्यू ऐड होती जाएँगी। लेकिन अगर इज इक्वल टू अकेला लगाते हैं, पिछली वैल्यू सिर्फ एक ही जो वैल्यू रखेगा, बाकी सारी डिलीट कर देगा, पता नहीं कौन सी रखेगा। हो सकता है पिछली वैल्यू होल्ड करे, हो सकता है जो न्यू वैल्यू उसको होल्ड करे, बाकी सारी की सारी वैल्यूज ये रिमूव कर देगा। इसीलिए प्लस इज इक्वल टू लगा रहे हैं, इसलिए मेरे पास ये वर्क नहीं कर रहा था, वो वहाँ पर ही टिके थे, ठीक है। वो वैल्यू जिधर मेरे स्टार्टिंग वैल्यू जो थी ना, जहाँ पे मान लो टेन वैल्यू थी, सारे पार्टिकल्स यहाँ पे ही थे, तो वो मूव होने चाहिए थे। तो मूव इसीलिए नहीं हुए क्योंकि उसने जो नई वैल्यू वो फैच नहीं की, नई वैल्यू उसने होल्ड नहीं की, बस एक ही वैल्यू लेके वहाँ पे बैठा रहा। इसीलिए यहाँ पर हम plus is equal to use करते हैं। पार्टिकल्स बन गए। आप इसको जो साइज वगैरह मेंशन करना है, पहले यहाँ पे स्पीड देख लेते हैं। ये मैंने स्पीड रखी थी, मैं इसको एट कर देती हूँ, रिफ्रेश। अब देखो स्पीड इनकी, आप इसकी स्पीड इंक्रीज कर सकते हैं, लेकिन ये सिर्फ एक की स्पीड है, मतलब एक्स एक्सिस। जो वाई की तरफ टॉप से बॉटम या फिर बॉटम से टॉप जा रहे हैं ना, उनकी स्पीड नॉर्मल है, क्योंकि हमने सिर्फ ये देखो बी एक्स स्पीड चेंज की है। इसको भी चेंज कर दो, रिफ्रेश कर लो, तो दोनों तरफ से एक्स एक्सिस वाई एक्सिस दोनों तरफ से इनकी स्पीड चेंज होनी स्टार्ट हो जाएगी। अब देखो सारे पार्टिकल्स एक्स एक्सिस वाई एक्सिस दोनों तरफ से ये तेज तेज मूव हो रहे हैं। उसके बाद ये वाली जो वैल्यू इसको आप इंक्रीज कर दो टेन। कोडिंग को सीखने का सबसे आसान तरीका है, इसमें चेंजेस करके देखा करो कि इसके इफेक्ट क्या पड़ेगा। तो यहाँ पर ये देखो मैंने टेन लिखा, बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा इससे, इसलिए मैंने बोला था अगर आप ये वैल्यू ना भी लिखे तब भी कोई ज़्यादा इश्यू नहीं होगा। तो उसके बाद रेडियस है टू लिखा हुआ है, आप इसको सिक्स करके देख लो, रिफ्रेश। देखो पार्टिकल्स की जो हाइट विड्थ चेंज हो गई, आपकी मर्जी है चेंज करने के लिए। वो जो एक्सिस मैंने एजेस बोला था ना कि माइनस वन होता है, जब वो देखो इधर टकरा रहे हैं पार्टिकल्स टकरा गए ना, वापस जा रहे हैं, वो सारा कोड माइनस वन हमने वैल्यू लिखी थी ना, मैं दिखा देती हूँ। जे वाले, ये वाला कोड है, मैंने क्या कंडीशन लगाई है, अगर वाई एक्सिस से less than is equal to zero हुई वैल्यू, और जो जहाँ फिर कैनवास की जो हाइट है उससे ज्यादा हुई, हाइट से ज्यादा मतलब ये ऊपर बाहर की तरफ जाना चाहते हैं, ठीक है, तो वो हाइट कैनवास की हाइट के बाहर चली जाएगी, ज्यादा हो जाएगी वैल्यू। तब मैंने उसको बोला कि जब ऐसी कंडीशन आ जाए, बाहर जाने की नौबत आ जाए, वो माइनस में स्टार्ट हो जाए। अब यहाँ पे देखो मैंने ऐसे लिखा हुआ है मल्टीप्लाई इज इक्वल टू, तो मल्टीप्लाई इज इक्वल टू मतलब ये पिछली वैल्यू होल्ड करके रखेगा। माइनस वन मतलब एक एक, सिर्फ एक ही माइनस नहीं होगा, एक एक माइनस वैल्यू स्टार्ट होना चाहिए। जहाँ पे दस था फिर वहाँ पे minus one, minus nine, minus eight, minus seven, ऐसे ऐसे प्लस माइनस माइनस होता है तो यहाँ पर वापस आ जाएगा, ठीक है, एक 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 माइनस होता जाएगा। तो ये हमारी एनिमेशन बन गई। बैकग्राउंड कलर वगैरह आप चेंज कर सकते हैं जैसे मर्जी। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।